एक बाप बेटे का रिश्ता ऐसा होता है जहां पिता की डांट होती है तो प्यार भी होता है, गुस्सा होता है तो आशीर्वाद भी होता है। लेकिन एक चीज है जो भले ही एक पिता कभी जाहिर न करे लेकिन चाहता जरूर है, और वो ये कि उसका बच्चा हमेशा कामयाबी की बुलंदियां छुए। ऐसा ही कुछ रिश्ता है हमारे आगरा से आईपीएल में मुंबई इंडियंस टीम के लिए खेल चुके क्रिकेटर तेजिंदर सिंह ढिल्लन और उनके पिता के बीच। तो आइए आपको दिखाते हैं इस फादर्स डे उनके और उनके पापा से की गई खास बातचीत। आज हम मौजूद हैं मुफीद आम के स्टेडियम में, जहां पर क्रिकेट प्रैक्टिस चल रही है और मौका है फादर्स डे का। पिता एक परिवार का वो स्तंभ जिसके सहारे पूरा परिवार किसी भी मुसीबत से लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहता है, हमेशा खड़ा रहता है। तो ऐसे ही एक शख्स की कहानी जो हमारे ही आगरा से हैं और उभरते सितारे हैं क्रिकेट जगत के, तेजिंदर सिंह ढिल्लन। नाम तो सुना ही होगा, हमारे आगरा के अपने स्टार हैं यार। मतलब उनके पापा की जो मेहनत थी इनके पीछे, इन्हें सक्सेसफुल कराने में इनके परिवार की जो मेहनत थी, इस फादर्स डे कवर करेंगे सारी चीज़ें और उनसे जानेंगे कि कैसा रहा उनका अभी तक का सफ़र और आगे की योजनाएं क्या-क्या हैं। तो चलिए, सबसे पहले आपका स्वागत है तेजिंदर, और सर आपका भी स्वागत है सी न्यूज़ से जुड़ने के लिए। सबसे पहला सवाल, अभी तक जो चीज़ें हुई हैं कैसा महसूस करते हैं, और कहीं ना कहीं जो पिता की मेहनत थी, लगता था कि यहाँ तक पहुँचेंगे?
बिल्कुल, जो मम्मी पापा का, मेरे कोचेस का मेरे लिए प्यार था, मेरे पीछे मेहनत थी, तो मुझे विश्वास था कि मैं एक ना एक दिन अ, मतलब क्रिकेट में ज़रूर नाम करूँगा, अपने प्रोफेशन में ज़रूर नाम करूँगा। जैसे कि मतलब बचपन से ही पापा को मेहनत करते हुए देखा, ट्रक का पापा का बिज़नेस था, तो बचपन से ही मेहनत करते हुए देखा, तो उस चीज़ को मतलब मैंने एक डेडिकेशन बनाया कि ये जैसे पापा ने मेहनत की है वैसे मेरे को अपने प्रोफेशन में मेहनत करनी है।
जी।
तो
हर पिता चाहता है कि वो जो भी काम करे उसका बच्चा आगे चलकर सक्सेसफुल रहे, वो भले ही किसी भी फील्ड में मेहनत करे लेकिन उसका बच्चा ऐसा काम करे ताकि जो उसने मेहनत की है उसे कम से कम, अ, काम करना पड़े और वो सक्सेसफुल रहे। मेहनत भी कई तरीके की होती है, ज़रूरी नहीं है कि आप जो काम कर रहे हैं आपका बच्चा भी वही काम करे। सर, आपसे जानना चाहेंगे कि आप जो काम करते थे, आप ट्रक चलाते थे, तो शायद इतना टाइम भी नहीं मिलता होगा कि आप अपने बच्चे को इतना टाइम दें, फिर कैसे वो सारी चीज़ें, अ, आपने की, अपने बच्चे को वो सारी फैसिलिटीज़ दिलाई और आप चाहते थे कि कैसे भी बच्चा निकल जाए यहाँ से, सक्सेसफुल हो जाए?
इसकी सिस्टर थी, बड़ी सिस्टर थी, सब उसको सपोर्ट करते थे। इनकी सिस्टर सपोर्ट करती थी और माँ भी सपोर्ट करती थी। उसी के चक्कर में ये इसके चाचा था, उसने ये क्रिकेट शुरू करवा दी थी।
उसी से ही।
तो कहते हैं पूत के पाँव पालने में ही दिख जाते हैं, तो ये तो भाई स्पोर्ट्स पर्सन हो गए हैं आप। तो क्या था बचपन में, कैसे थे? चुलबुले थे, शांत स्वभाव के थे, कैसे थे?
शांत स्वभाव के थे बिल्कुल।
जी।
हाँ, बिल्कुल कोई वो नहीं, पढ़ने में होशियार और आराम से, कोई किसी से फालतू बात नहीं।
जी। तो तब लगता था कि स्पोर्ट्स में जाएंगे, क्योंकि आठ साल के थे तब इनकी ट्रेनिंग स्टार्ट हो गई, तो आप कैसे कैसे इतने छोटे बच्चे को भेजना भी, सुबह सुबह मेहनत करना भी, मतलब ट्रेनिंग पीरियड ऐसा होता है कि लगता है सब सो रहे हैं, बच्चा जा रहा है, तो वो भी मोमेंट काफ़ी ऐसे होते होंगे कि हम आपको काम करने जाने आए और बच्चा मेहनत कर रहा है, तो फिर उस टाइम पे कैसा माहौल होता था घर का?
घर का माहौल के उसकी माँ उसको सपोर्ट करती थी और छोड़ाती थी और वही ले आती थी। इतना सपोर्ट किया उसको, तो थोड़े आने जाने लग गया, फिर कोई दिक्कत नहीं पड़ी।
जी। तो जैसा कि हम देख रहे हैं कि तेजिंदर के पिता काफ़ी भावुक हो रहे हैं, और होता भी है जब बच्चा सक्सेसफुल होने लगता है, अपनी लाइफ में आगे बढ़ने लगता है, अपने पैरों पे खड़ा हो जाता है, तो लगता है माँ बाप को, क्योंकि बच्चा कितना भी बड़ा हो जाए, परिवार के लिए, माँ बाप के लिए हमेशा बच्चा ही रहता है। तेजिंदर, पापा आपको कितना टाइम दे पाते थे, और जब चाचा ने ये डिसाइड किया आठ साल की उम्र में कि इसको स्पोर्ट्स में भेजना है, तो वो कौन सा समय था जब उनको लगा कि ये स्पोर्ट्स में कुछ कर जाएगा?
एक्चुअली मतलब हमने हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं तो चाचा पापा मैं सबको मतलब एक तरीके के पापा का ही दर्जा देते थे हम। तो मतलब पापा ने हमेशा से कह रखा था कि अब तेरे अंडर में है चाचा को, तो अब तेरे को देखना है इसको। तो फिर चाचा उसी तरीके से हम मेरे को देखते थे, जैसे अपने बेटे को देखते थे वैसे ही मुझे देखते थे। तो बाकी पापा का जब भी फ़ोन आता था, पापा बाहर होते थे तो मेरे मतलब रिज़ल्ट से पहले मेरे से मेरा स्कोर पूछा जाता था कि कितना स्कोर बनाया। और मैं मतलब एक बात बता दूँ पापा की कि कभी भी आज तक मतलब मेरे मुंह पे तारीफ़ नहीं की। मैं सौ बनाया हूँ तो उन्होंने कह दिया कि हाँ बच्चे होंगे बना दिया, और अगर मैंने नहीं बनाया तो अरे यार कब बनाएगा। तो कभी भी तारीफ़ नहीं की। और मेरे को ये पता है कि मेरे पीछे कभी भी मेरी बुराई नहीं हुई। मेरे पीछे हमेशा उन्होंने ये कहा कि मेरे लड़के से अच्छा कोई क्रिकेटर नहीं है।
जी। जी।
तो यही सपोर्ट बहुत ज़रूरी होता है फैमिली से।
ये ये सपोर्ट, ये जो एक लाइन होती है ना, ये हर पिता के, I think मैं समझती हूँ कि हर पिता यही करता है, अपने बच्चे की कभी मुंह पे तारीफ नहीं करेगा ताकि इसको ये ना लगने लगे कि अरे मैं तो बहुत सक्सेसफुल हो गया, मैं तो अब अच्छा कर रहा हूँ, पापा ने भी बोल दिया।
अब
क्योंकि कहीं ना कहीं जो बच्चे होते हैं माँ से ज़्यादा अटैच होते हैं, और ख़ासकर हमने देखा है कि आप तो अ, सबसे छोटे हैं घर में, तो लाडले तो रहे ही होंगे, तो माँ से ज़्यादा अटैचमेंट रहता है, और पापा से कहीं ना कहीं लगता होगा कि अरे पापा को क्या ही बोलना, पापा पता नहीं क्या सोचेंगे, तो वो चीज़ें होती थी।
बिल्कुल, आज भी अगर ऐसा होता है कि मैं मेरी एक सिस्टर है अभी जिसकी मैरिज नहीं हुई है, तो आज भी मैं अगर उससे मस्ती कर रहा होता हूँ, उसको मज़ाक में कोई चांटा मार दूँ, तो सबसे पहले मेरी डांट पड़ती है। उसको कुछ नहीं, वो चाहे मेरे को चार मार दे तो डांट नहीं पड़ती, पापा से मेरी एक चांटे में भी डांट पड़ जाती है। तो मम्मी का हमेशा मतलब सपोर्ट रहा, प्यार रहा। मम्मी मेरे को नहीं डांटेंगी, मम्मी बेटी अपनी बेटी को डांटेंगी और पापा मुझे डांटेंगे, तो रहता ही है मतलब थोड़ा सा तो।
जी। तो सर तेजिंदर का कहना है कि आज भी डांट पड़ जाती है, मतलब बच्चे हमेशा बच्चे ही रहने वाले हैं, चाहे आप कितने भी बड़े हो जाएं। तो फादर्स डे का मौका है, मैं बात करना चाहती हूँ उन चीज़ों की जो एक स्ट्रगल टाइम होता है, कैसे आपने वो टाइम हैंडल किया? एक ऐसा समय भी आता है जब लगता है कि कैसे होंगी चीज़ें, कैसे जाएगा, बाहर भेजने में बच्चे को लगता है कैसे जाएगा, कितनी उम्र के थे जब बाहर चले गए?
ये मेरे ख्याल से दस दस साल का हुआ, कानपुर गया था
जी।
तेरह साल तेरह साल।
तेरह साल का।
जी।
और सत्रह साल में तो पाकिस्तान गया था।
जी। पाकिस्तान के नाम से तो लोग वैसे ही थोड़ा दो बार सोचने लगते हैं कैसे भेजेंगे।
पाकिस्तान मैच मैच खेला आया अपना।
जी, तो बहुत खुशी हुई होगी।
बहुत खुशी हुई है।
जी, आईपीएल का सिलेक्शन वो दिन कैसा था, मतलब घर पे माहौल कैसा था जब सबसे पहले पता चला कि आईपीएल में सिलेक्शन हो गया है बच्चे का, कैसे अ, कैसे सेलिब्रेट किया था वो दिन? आज भी याद होगा, मैं ज़रूर ये कह सकती हूँ।
सेलिब्रेट टीवी देख रहे थे, उसी टाइम ही टीवी चला गया, जिस जब इसका नंबर आया तो बाहर से फ़ोन आ गए।
जी।
तो ऐसे ऐसे पचपन लाख में।
आप थे घर पे? आपके सामने की बात है?
अब सब घर थे।
अच्छा, सब लोग साथ में टीवी देख रहे थे।
हाँ सब देख रहे थे।
ये एक
जी।
इसी के नंबर।
रिएक्शन कैसा था, माँ बाप का रिएक्शन कैसा था, और खासकर पापा का तो आप देख ही रहे होंगे फेस, पापा कैसे रिएक्ट करेंगे?
ये एक ऐसा इंसिडेंट था, ये मैं पहले भी मतलब शेयर कर चुका हूँ कि मैं मतलब देख रहा था, मेरे भाई मेरे साथ बैठे थे, मम्मी पापा साथ बैठे थे, मेरे फ्रेंड्स मेरे साथ बैठे हुए थे। मैं सैयद मुश्ताक का मैच खेल के आया था, हम फाइनल हारे थे दिल्ली के सामने। तो नेक्स्ट डे मेरे ऑक्शन में नाम था, तो मतलब मेरे को पता था कि लमसम एक बजे तक मेरा नाम आने वाला है।
हम्म।
तो मतलब बारह और एक बजे ही मेरा पूरा नाम आया था और बारह उनसठ पे ऐसा था कि एक नंबर वन मेरा नाम था और टीवी की डिश चली गई।
वाह।
अब मतलब मेरे उस समय हार्ट बीट मैं बता नहीं सकता मेरी हार्ट बीट कैसी थी कि मेरा नाम आएगा नहीं आएगा, क्योंकि मेरे को परफॉर्मेंस मैंने अच्छी की हुई थी, लेकिन फिर भी आईपीएल लक बाय चांस है सब कुछ।
लगता है।
तो उस समय डिश चली गई। अब मैं मतलब डिश ऑपरेटर को फ़ोन करूँ इस एक मिनट में, या फिर क्रिक बस पे देखूँ, सब हर जगह हॉट स्टार पे देखूँ, तो वो लेट चल रहा था। लेकिन उससे पहले मेरे कोचेस का मेरे पास फ़ोन आ गया कि तेरी बिड हो गई है, ट्वेंटी फाइव लैक्स हो गई है, थर्टी हो गई है। तो मतलब एक परिवार में ऐसा था कि कोई एक दूसरे को नहीं, सब एक दूसरे से गले मिल रहे थे, सब चिल्ला रहे थे, खुशी खुशी के आंसू थे सबके पास। और मतलब वो पाँच मिनट और सात मिनट का टाइम था कि जितने भी कॉलोनी वाले हैं सब सब घर पर थे, सब ढोल लेके घर पर थे एक्चुअली। तो अच्छा मोमेंट था एक।
जी। सैयद मुश्ताक में आठ विकेट्स 198 रन्स, मतलब क्या सोचे थे उस दिन, क्या खा के गए थे कि आज क्रिकेट ग्राउंड में किसी को छोड़ना ही नहीं है, किसी पर फोकस आना ही नहीं है?
नहीं, वो एक्चुअली आपने पूरे टूर्नामेंट का ये मेरा आठ विकेट्स और वन नाइन्टी एट रन है, तो वो सीज़न था, अच्छा सीज़न था मेरे लिए।
हाँ, हाँ।
राजस्थान हम फाइनल खेले वहाँ पर, तो अच्छा था। बाकी अभी वो जो लास्ट 198 थे, इस साल और ज़्यादा मेहनत कर रहा हूँ, वो 298 करने और 16 विकेट्स करने हैं आठ की जगह पे वो।
बिल्कुल, तो आपके बेटे के टारगेट्स बहुत बड़े हैं और हम विश करते हैं कि ये सारी जो इच्छाएँ हैं वो पूरी हों और आगरा ही नहीं पूरे देश का भी नाम रोशन करें। लेकिन आपसे एक जानना चाहेंगे कि एज अ स्पोर्ट्स पर्सन हम इन्हें जानते हैं, इन्होंने इन्होंने जो भी परफॉर्म किया उनके बारे में हम बात करते हैं, लेकिन कुछ इनकी ऐसी बात जो अभी तक लोगों को नहीं पता है और एज अ फादर आप जब से अ, इनको इन्होंने होश संभाला है तब से अगर हम बात करें तो कोई इनकी ऐसी बात जो अभी तक हमें नहीं पता हो?
पता हो तो ये एक बार मैं कंडीशन कुछ ऐसे हो गई थी गाड़ी की, मैंने कहा चल रहने दे, खेल लिया क्रिकेट खेल लिया, चलो गाड़ी पे। आखिर ये जाता जाता फिर रह रुक गया, मेरा, मेरा मन ही नहीं है गाड़ी पे।
हाँ, तो ये होता है कोई समय अगर ऐसा आ जाए तो लगता है कि कहीं बच्चा जा रहा है तो सक्सेस होगा या नहीं होगा, अ, कहीं ऐसा ना हो टाइम भी निकल जाए, पैसा भी चला जाए और बच्चा सक्सेस भी ना हो। तो जब पापा ने ये वाली बात कही थी, मतलब स्टार्टिंग से ही सोच लिया था, आठ साल के थे तब तो चले ही गए, उससे पहले भी मतलब समझ थी क्रिकेट की कि जाना है बस यही करना है, कैसे किसको इंस्पिरेशन किसको मानते हैं?
एक्चुअली uh, मेरे भैया रणजी ट्रॉफी खेले हैं, मेरे चाचा रणजी ट्रॉफी खेले हैं, तो शुरू से ही हमारी फैमिली मतलब क्रिकेट से इतनी ज़्यादा इंक्लूड रही है कि हम अ, जब छोटा था तो मेरे को सचिन तेंदुलकर कहती थी मेरी सिस्टर, मेरी सिस्टर को हम संजय मांजरेकर कहते थे। जब उन्होंने रिटायरमेंट लिया तो सौरव गांगुली उसका नाम हो गया। तो मैं मतलब मैंने बताया आपको जॉइंट फैमिली में रहता हूँ तो दस सिस्टर्स और ग्यारह भाई, हम सब ऐसे थे। तो आपस में ही टीम दो बना लेते थे, सबके नाम थे कि भाई तेरा नाम संजय मांजरेकर है, तेरा ये है, तेरा नयन मोंगिया है, किसी का अनिल कुंबले है, तो इन सब लेजेंड्स के हमने नाम रखे हुए थे एक दूसरे के और आपस में मैचेस खेलते थे, कॉलोनी में खेल लिए, पार्क में खेल लिए। तो मतलब एक माहौल शुरू से ही ऐसा था कि भाई क्रिकेटर ही बनना है। हमारे पढ़ाई की बात बाद में होती थी, पहले स्कोर का मैंने आपको पहले भी बताया था कि स्कोर पहले पूछा जाता था कि कितना स्कोर किया।
जी, जी। बिल्कुल।
और मेरा शुरू से ही ये था कि नहीं मेरे को मतलब खेलना है, क्रिकेट खेलना है। आठ साल की एज में जब चाचा पहली बार लेके गए, जो अभी आप देख रहे हो छोटे बच्चे खेल रहे हैं, इसी एज में मतलब मैं गया था और पहले मैच में मेरे को याद है टेनिस बॉल से मैच खेला था वो मैं और पाँच विकेट लिए थे। तो चाचा ने कह दिया था कि यार तू क्रिकेटर बनेगा।
बिल्कुल।
तो उस दिन से ही मतलब फिर जितने भी टेस्ट प्लेयर्स वगैरह आते थे कैंप्स वगैरह में देखने के लिए, तो वो ही कहते थे कि यार ये भविष्य है इंडिया का, इसको आप इसको प्रैक्टिस करानी है। तो मतलब मम्मी पापा के आशीर्वाद से, चाचा की मेहनत से, मेरे कोचेस की मेहनत से आज मैं यहाँ पर हूँ।
जी, तो हम आपके पापा की बात कर रहे हैं, तो जैसे कि हमने अभी अ, सुना इन्होंने कहा कि एक टाइम ऐसा आ गया जब उन्होंने मना कर दिया कि आप नहीं करो या आप बाहर मत जाओ। तो घर के हालात अगर हम बात करें तो पहले जो चीज़ें थीं बदल गई हैं, लेकिन कहीं ना कहीं आपके पापा का हमेशा ये रहता होगा कि चीज़ें भले बदल जाएं, आप बाहर चले जाओ, सक्सेस हो जाओ, लेकिन जो एक होता है ना घमंड आना या एक तरीके से अपनी ज़मीन को भूलना, वो चीज़ कभी मत लाने देना। तो ये जो मैसेज है, इनडायरेक्टली एक पिता कभी मुंह पर आपको नहीं बोलेगा, लेकिन इनडायरेक्टली आपको ज़रूर ये समझाएगा कि अगर दुनिया में आप बाहर निकल रहे हो, अपनी चीज़ें मत भूलो, अपनी जड़ों को मत भूलो। तो वो क्या कौन सी ऐसी बातें होती हैं पापा की जो हमेशा इंस्पायर करती हैं?
मुझे अ, मतलब इतना याद है कि मैं बचपन से ही पापा को देखते हुए आ रहा हूँ, तो पापा का सबसे बड़ा एक उद्देश्य होता था बचपन से कि ईमानदार रहना है। तो उसी चीज़ पे मतलब मैंने हमेशा किया है कि ईमानदारी से ही मेहनत करना है और इस चीज़ का मेरे को रिवॉर्ड मिला कि मतलब मैं 8 साल से मेहनत कर रहा था और 25 की एज में मेरे को 25 का जब मैं हुआ तो मेरे को रणजी ट्रॉफी मिली। मैं बीच में अंडर 19 नहीं खेला, अंडर 16, अंडर 23 जो एक माध्यम है क्रिकेट के रणजी ट्रॉफी के जाने के लिए, वो मैं कुछ भी नहीं खेला। लेकिन हाँ, डायरेक्ट सिलेक्शन में रणजी ट्रॉफी खेला।
डायरेक्ट सिलेक्शन था।
तो वो मतलब एक ईमानदारी से मेहनत थी। तो ये पापा ने सिखाया कि भाई ईमानदारी सबसे बड़ी चीज़ है। तो मेरी ईमानदारी ये थी कि मैंने ईमानदारी से मेहनत की। बाकी मतलब एक बीच में टाइम आया था कि जब मैंने 12th पास की थी कि मतलब अ, बहुत स्ट्रगलिंग टाइम था कि पापा का भी बिज़नेस में थोड़ा-सा लॉस हुआ था, पापा की तबीयत भी ख़राब रहने लग गई थी, सिस्टर की मैरिज की थी, तो थोड़ा-सा अ, डेब्ट भी हो गया था सर पर। तो उस समय पापा ने कहा कि अब तेरे को क्रिकेट छोड़ के, क्योंकि इन मतलब पापा को लग रहा था कि ये बहुत अच्छा है लेकिन कहीं न कहीं सिलेक्शन नहीं होने से इसका भी दिल ना टूटे और ये ना हो कि ये टाइम निकल जाए तो इसका जॉब में भी मन ना लगे। तो एक मतलब जो एक कोई भी अ, जो बच्चे का फादर होगा तो वो उसके लिए सोचेगा, उसके मतलब फ्यूचर के लिए फ्यूचर के लिए।
हमेशा अच्छा ही सोचेगा।
तो मुझे पता था एक ना एक कहीं न कहीं इनके मन में तो ये है कि मैं क्रिकेट खेलूँ, लेकिन एक कहीं न कहीं एक जगह ये भी है कि मेरा फ्यूचर ख़राब ना हो अगर मैं अ, मेरा सिलेक्शन ना हो, क्योंकि मेरे एक ब्रदर थे, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ था तो उनका आज भी मतलब एक स्ट्रगलिंग ही है अ, जो है प्राइवेट जॉब में।
जी।
क्योंकि एक क्रिकेटर एज़ अ क्रिकेटर आप अगर देखोगे तो मतलब लाइफ आपकी मेहनत है, लेकिन मेहनत के साथ-साथ आपको पैसा भी बहुत अच्छा पे होता है।
जी।
तो वो अगर आप एक बारी छोड़ के और प्राइवेट जॉब में आते हैं तो थोड़ा-सा आपको टफ़ होता है, क्योंकि प्राइवेट जॉब में आपको प्रेशर भी बहुत ज़्यादा होता है बॉस का, तो वो चीज़ें सुनी नहीं होती है, कभी की नहीं होती हैं और तो तो फादर का यही था कि 12th पास की है तो अभी एक मतलब एक राइट टाइम है इसको अगर प्राइवेट जॉब की तरफ डालना है, क्योंकि ऑलमोस्ट 18 साल की एज हो चुकी थी और सिलेक्शन अंडर 19 वगैरह किसी में हुआ नहीं था।
बहुत टफ होता है। बिल्कुल, बिल्कुल।
लेकिन अ, उस उस टाइम पे मेरी मम्मी और मेरी सिस्टर ने मेरे को सपोर्ट किया। वहाँ पर थोड़ा-सा पापा का ये था कि पापा ने कहा कि नहीं अब नहीं खेलना। तो पापा ने कहा ट्रक पे जाना है मेरे साथ। तो मैं मतलब आज भी मैं उस चीज़ को याद करता हूँ कि मैं ट्रक पे नहीं गया और जब घर वापस आया तो मम्मी ने मेरे को खाना नहीं दिया कि तू पापा के साथ नहीं जा सकता था।
हम्म।
मैंने कहा नहीं जा सकता था। मतलब एक थोड़ा-सा रूड था मेरा अ, नेचर, लेकिन मेरे को आगे दिख रहा था कि नहीं मैं अगर एक बार यहाँ चला गया तो हो सकता है शायद फिर मैं यहीं का होके रह जाऊँ।
बिल्कुल।
तो पापा को मेरे ख्याल से तब गुस्सा भी आया होगा, लेकिन मैं मानता हूँ आज इस चीज़ को प्राउड फील करते होंगे कि अच्छा है मेरा बेटा मेरे साथ नहीं गया और आज जहाँ भी है अच्छा।
अच्छा है। तो इन्होंने जैसा कि कहा कि मन नहीं लगा, आगे तो गुस्सा आया था कि क्यों नहीं आया ये और इसके अच्छे के लिए बोल रहा हूँ मैं, इसको समझ नहीं आ रही है।
नहीं, वो ऐसी बात नहीं है, उस टाइम गुस्सा आ ही रहा था, बाद में।
हाँ, और एक माँ-बाप के लिए बहुत कठिन हो जाती है ये बात अपने बच्चे को उन्हें पता है कि इस काम में बहुत स्ट्रगल है और फिर भी वो उस चीज़ के लिए उन्हें कह रहे हैं कि आप ये करो, लेकिन कहीं न कहीं एक स्थिति ऐसी बन जाती है कि आपको वो चीज़ कहनी पड़ती है ना चाहते हुए भी। लेकिन सारी चीज़ें ठीक है, जो भी हुआ अच्छे के लिए हुआ। आज जहाँ जिस मुकाम पर खड़े हैं, काफ़ी अच्छी बात है, सबके लिए बहुत गर्व की बात है। तो सबसे पहली बार जब टीवी पर इनको खेलते हुए देखा, कैसा लगा, मन में क्या आया?
टीवी पे तो कई मैच शुरू में छोटे मोटे मैच होते थे, सब आते थे, वो देखते थे।
आईपीएल की बात कर
आईपीएल में तो खैर
मतलब जिन लोगों को देखकर बड़े हुए, जिन लोगों को देखकर सीखा, उनके साथ खेल रहे हैं, मतलब एक अलग ही फीलिंग रहती है वो। और आगरा जैसी जगह से निकल के आप अगर इतने बड़े मुकाम पर पहुंच रहे हो तो किसी भी पिता के लिए इससे ज़्यादा गर्व की बात नहीं हो सकती।
हाँ, बिल्कुल सही बात है। जब टीवी आता तो पहले ही बैठे होते हैं टीवी के आगे।
जी, तो ये तो आपके पापा ने शायद बहुत सारी बातें ऐसी बताई हैं जो शायद पहले आपसे नहीं कही होंगी उन्होंने और कहीं न कहीं बहुत मोमेंट्स ऐसे होते हैं जो याद आते हैं तो लगता है कि अ, पता नहीं उस टाइम पे अगर ये डिसीजन ना लिया होता तो शायद गलत हो जाता। तो आगे की स्ट्रैटेजी क्या है?
आगे की स्ट्रेटजीज़ यही हैं कि अभी ऑफ सीज़न चल रहा है मेरा। ऑफ सीज़न में मैंने जो लास्ट टाइम मैं मतलब जिन चीज़ों से स्ट्रगल किया लास्ट सीज़न में, तो उन चीज़ों पे वर्क करना है और जो आगे अ, मेरा है सीज़न है उसमें अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस करना है और फिर शहर का नाम रोशन करना है, आईपीएल में आना है। और जैसे कि अभी अ, मतलब मेरा फ्रेंड दीपक वो खेल रहा है इंडिया के लिए, तो होपफुली मतलब मेरे को भी अगले नेक्स्ट सीज़न मेरे को इंडिया के लिए खेलने के लिए करना है पूरा।
बिल्कुल, जब इतनी मेहनत की है तो मेहनत जाए तो जाएगी नहीं, बिल्कुल सिलेक्शन होगा और आप सबका नाम रोशन करेंगे। तो इस फादर्स डे अगर हम बात करें तो पिता और बेटे की जो बॉन्डिंग है, कैसी है? मतलब अभी भी थोड़ा डर लगता है कि कुछ बोलूँगा पापा डाँट ना दें?
बहुत बारी डर लगता है, बहुत से बहुत सारे डिसीज़न ऐसे हैं कि पापा से छुप के ही करने पड़ते हैं, मम्मी को ही बता के करने पड़ते हैं। लेकिन ए, मतलब एंड ऑफ द डे वो पापा को पता चल ही जाता है। पापा की एक आदत है कि वो कोई भी बात हो रही है, मम्मी और मेरे में हो रही हो, सिस्टर और मेरे में हो रही हो, मेरे किसी भी ब्रदर के साथ मेरी हो रही हो, तो उनकी आदत है वो चुपचाप से सुनते ज़रूर हैं और फिर उस बात पर रिएक्ट ज़रूर करते हैं। मेरे को पता है वो आखिरी में मेरे को मना नहीं होनी बात, मेरी बात मानी जाएगी, लेकिन वो रिएक्ट ज़रूर करते हैं कि हाँ ऐसे कैसे कर रहा है, ऐसे कैसे होना है। तो होपफुली मतलब ये ये प्यार है हाँ, प्यार है मम्मी-पापा से और बच्चों का जो प्यार है तो वो प्यार बना ही रहे।
अच्छी बात। जी, तो अ, सर जैसा कि इन्होंने बताया कि कई बार डर लगता है, अब बेटा बड़ा हो गया है, बाहर जाता है तो कई डिसीजन ऐसे हैं जो नहीं बताते होंगे और अकेले ले लेते होंगे, तो उसके बाद क्या बोलते हैं, तूने मुझसे पूछा क्यों नहीं?
नहीं, ऐसे कोई वो नहीं है। कोई
अब तो अपने डिसीजन ले लेते हैं।
भरोसा है मेरे पे।
चलिए <laughs> तो ये भरोसा बना रहे, हमें भी आप पर पूरा भरोसा है टीम इंडिया के लिए। आई विश आप खेलें और टीम इंडिया का नाम रोशन करें। और अभी वर्ल्ड कप चल रहा है तो फिलहाल तो स, सब लोग काफ़ी ये बैठे हुए हैं कि इंडिया कब वर्ल्ड कप लेकर आए और कब हम क्रिकेट को और ज़्यादा बढ़ावा दें इंडिया में, ताकि आप जैसे जो सिलेक्शन होते हैं आपकी तरह वो और ज़्यादा इंस्पायर करते हैं बच्चों को। यहाँ पर जो बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं वो भी कहीं ना कहीं ये चीज़ देखते होंगे कि जिस बंदे ने यहाँ पे आके प्रैक्टिस की, उस जब उसके सामने हम प्रैक्टिस कर रहे हैं तो होपफुली वो ज़रूर सिलेक्ट हो जाएंगे। तो इस फादर्स डे अपने पापा को क्या मैसेज देना चाहेंगे और हमारे दर्शकों को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
अ, मैं पापा को तो कहना चाहूँगा कि <laughs> आई लव यू और मेरे को हमेशा ऐसे ही आशीर्वाद दें कि मैं आगे आपका, अपने परिवार का, अपने देश का, अपने शहर का, सबका नाम रोशन करूँ। बाकी मेरी तरफ से सभी फादर्स को हैप्पी फादर्स डे।
जी, तो सर बेटे ने तो विश कर दिया, लव यू भी बोल दिया, तो आपका क्या मैसेज रहेगा बेटे के लिए?
बेटा ऐसे ही चलता चला जाए और कोई नहीं।
आपका और इंडिया का नाम रोशन कर जाए। बिल्कुल, तो आपकी बात सच होगी और शायद जो सपने लेकर ये चले थे उसके काफ़ी नज़दीक है और हम चाहेंगे कि ये जल्द ही इंडिया के लिए खेलें और जल्द ही इंटरनेशनल लेवल पर भी खेलें, ताकि लोगों को पता लगे कि सपने सिर्फ देखने के लिए नहीं, पूरे होने के लिए हैं और अगर आप सपने देखते हैं तो उन्हें पूरा करने का भी मादा रखिए। तो इस फादर्स डे आप सभी को happy Father's Day, love your father, respect your father. अपने साथी राजीव के साथ नंदिनी पाठक, सी न्यूज़, आगरा।